लोग सुबद चुनाओं दोहज़र चौबिस के पहली चरण के मददान के बाद पीम नरेंद्र मोधी अलग-अलग राज्यों में रैली कर रहे है 21 अपरिल को उन्होंने राजिस्तान में जन्ता को संबोधित करते हुए कॉंग्रेसर विपक्ष को खूब खरी-खोटी सुनाई मोधी ने दावा किया कि कॉंग्रेस ने देश की संपत्ती पर पहला अधिकार मुसल्मानों को दिया है अपने संबोधन में उन्होंने मुसलमानों को गुस्पैटिया करार दिया उनके इस भाषन पर विपक्ष की प्रतिक्रिया सामने आ रही है कॉंग्रस नेता राहूल गांदी ने दावा किया कि पहले चरन के मतदान में बीजेपी को निराशा मिली है और इसलिए प्रदान मंत्री घबरा गए है राहूल गांदी ने जवाब देते हुए पोस्ट किया इसमें उन्होंने लिखा पहले चरन के मतदान में निराशा हात लगने के बाद नरेंदर मोदी के जूट कैस्तर इतना गिर गया है कि घबरा कर वो अब जन्त को मुद्धों से बटकाना चाहते है कॉंग्रेस के क्रांतिकारी मैनिफेस्टों को मिल रहे आपार समर्तन के रुझान आने शुरू हो गए है देश अब अपने मुद्धों पर वोट करेंगा अपने रोजगार अपने परिवार और अपने भविश्चे के लिए वोट करेंगा भारत बटेंगा नहीं